तो दोस्तों बात करेंगे हरियाणा सीईटी के court case के बारे में। आपने सभी जगह सुन रहे हो कि court case हो रखा है, 9 जनवरी उसकी डेट है, लेकिन दोस्तों उस court case के अंदर क्या लिखा हुआ है, किस ग्राउंड्स पे हमने court case कर रखा है, क्योंकि किसी भी केस को जीतने के लिए सबसे ज़रूरी होता है उसके ग्राउंड्स कि आखिर किस बेस के ऊपर आप जो है केस कर रखा है और कितने तकड़े आपके ग्राउंड हैं, कितने मजबूती से आप अपना पक्ष जो है रख रहे हैं। तो दोस्तों ये आपको 26 पेज की पीडीएफ दिख रही है। ये पीडीएफ दोस्तों जो court case हमने कर रखा है उसकी है, ठीक है। तो डिटेल से मैं सारी चीज़ें दोस्तों इस YouTube channel HSSC CET Official जो आप देख रहे हैं, सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं और समझाने की कोशिश करूंगा कि आपके जो इसमें कितनी जान है, ठीक है, इस court case के बारे में कि, कि इसमें कितनी जान है और क्या-क्या कमियां हैं, ये आपने भी बताना है, ताकि आगे वकील से बात करके वो सारी चीज़ें जो कमियां हैं हम दूर कर सकें। तो दोस्तों YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पर हर अपडेट आपको जो है हर एक मतलब बारीकी सी चीज़ समझाई जाएगी। यूँ नहीं है कि यहाँ से 10-10 वीडियो आ रही है, सिर्फ एक दो वीडियो आएगी लेकिन उसमें कुछ जान होगी। अब देखते हैं दोस्तों अर्जेंट फॉर्म यानी कि केस हो रखा था आपका 18/10 से, ठीक है, तो 18/10 10 10 से ये चलता गया इस तरह से, ठीक है। तो इसमें ये एनेक्सचर वगैरह लगा रखे हैं, ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर लगा रखी हैं, ठीक है। ये court case का यानी कि इंडेक्स है एक तरह से, ठीक है। तो, तो दोस्तों फिर इसकी हियरिंग हुई थी 27 अक्टूबर को और अगली डेट दे दी गई थी 9 जनवरी 2023, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर एडवोकेट का नाम है प्रशांत सिंह चौहान है, ठीक है, और पार्टी डिटेल यानी कि आशीष कुमार जी ने ये केस किया हुआ है। तो 9 जनवरी तक का इसका वेट करना पड़ेगा। तो ये दोस्तों है आपका कोर्ट का ऑर्डर जो 27/10 को कोर्ट ने बताया है, और वो जो 26 पेज की पीडीएफ है दोस्तों वो हमारा ग्राउंड है। इसमें क्या कहा कोर्ट ने बताया है ये सारी चीज़ें, ठीक है। कोर्ट ने बताया है कि ऐसे ऐसे मामला है कि भाई 30 और 40, अगर 30 और 40 के बीच में यानी कि 4 गुना वाला सिस्टम जो 4 टाइम्स वाला सिस्टम इन्होंने बता रखा है, भाई 4 गुना वाला सिस्टम ये ले रहे हैं, ठीक है। इसके अंदर ये है कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए बस। और अगली डेट दे दी 9 जनवरी। अब हम अपने ग्राउंड्स को पढ़ते हैं कि आखिर हमारे ग्राउंड्स में कितनी जान है। ये दोस्तों इसका 1 नंबर पेज है और यहाँ पर 5/5/2022 को जो है HSSC की तरफ से जो है एक नोटिस निकाला गया जिसके अंदर ये सारी चीज़ें बताई गई ग्रुप सी और ग्रुप डी के बारे में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों पॉलिसी इसके ऊपर जो है आई सबसे the policy of recruitment to group C और डी के लिए, ठीक है, पाँच पाँच को आई। फिर ये सारी चीज़ें चलती गई, इसके अंदर सारी चीज़ें बताई गई, सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया क्या होता है, वही सारी चीज़ें इसके अंदर जो है as it is copy paste की गई, जो यहाँ पर भी लिख रखी है। Candidates equal to five times ये four times the number of post, ठीक है, यानी कि चालीस से ज़्यादा है तो चार गुना हम इसको इनको बुलाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों इसके अंदर वही चीज़ें लिखी गई हैं, ठीक है, इनको बार-बार रिपीट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। जो काम की चीज़ें हैं वो मैं आपको थोड़ा सा आगे बता देता हूँ। अब देखो यहाँ पर जब बात आई, petitioner approach the official respondent for the grievances mentioned here, but no one paid any heed to the request made by them. Resultantly, the petitioner forwarded a representation through email praying them for making a CET qualifying in nature like HTET or NET. यानी कि भाई सीईटी को क्वालिफाई नेचर किया जाए किसकी तरह, एचटेट और नेट की तरह क्वालिफाई किया जाए, ये इन्होंने बता दिया भाई, ठीक है, ये इन्होंने अपने इसमें बता दिया। अब आगे देख लेते हैं। तो इस तरह से सारी चीज़ें चलती गई, सिर्फ यही सारी चीज़ें घुमा फिरा के यही सब बोला गया इन, इन सब के अंदर, ठीक है, फिफ्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट यही सब, ठीक है, ये बार बार दोबारा से ये आ रहा है। तो इसके अलावा मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर और क्या है। आप खुद ये बताएंगे कि इसके अंदर सर कुछ चीज़ें एडवर्टाइज ऐड करने की नीड है, ठीक है, ऐड करने की नीड है भाई, क्योंकि इसके अंदर दोबारा से फिर से यही बात कि इसको एचटेट और नेट की तरह बनाया जाए सीईटी को, ठीक है। लेकिन इसमें और जो एडिशनल ग्राउंड्स जो हो सकते हैं कि भाई कहीं कहीं के आप जो है राजस्थान के, उत्तर प्रदेश के जो एग्जाम्पल हम कमेंट बॉक्स में देते हैं, ठीक है, यूट्यूब चैनल पे लोग बताते हैं, वो इसके अंदर नहीं लिखे गए हैं। वो इसके अंदर दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताऊं, यहाँ पर नहीं लिखे गए। बार बार क्या है, यहीं पर ये आया, यही आ रहा है एच टेट और नेट क्वालिफाई, ठीक है। तो यानी कि इनको जो है अच्छे से समझाया नहीं गया दोस्तों, जो मतलब एक एग्जाम्पल के तहत हम बता सकते हैं, समझा सकते हैं, जो कुछ चीज़ें होती हैं वो नहीं बताया गया है इन, इसके अंदर, जो मुझे लगता है भाई, ठीक है। हो सकता है कि, अ, मेरी चीज़ गलत लगे, बुरी लगे, लेकिन जो मुझे लगता है दोस्तों वो चीज़ें नहीं बताई गई हैं। जो चीज़ें और इसके अंदर ऐड हो सकती हैं, ये चीज़ है कि अच्छा प्रयास किया गया है, लेकिन थोड़े से ग्राउंड्स ऑफ लेवल थोड़े से और इनको बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यानी कि इनमें सारी चीज़ें और ऐड करनी पड़ेंगी, ठीक, ऐड करनी पड़ेंगी दोस्तों।
सारी चीज़ें ग्राउंड्स इसके अंदर एडिशनल ग्राउंड्स बनाने पड़ेंगे, तभी जो है सीईटी क्वालिफाई के बारे में एक अच्छी बहस होगी। अदरवाइज़ क्या होगा, ये रिजेक्ट भी हो सकता है, इसमें केस आगे चलता रहेगा, ठीक है। तो यानी कि एक अच्छी ग्राउंड्स ऑफ लेवल होंगे तो इस लड़ाई में जो है जीतने की उम्मीद ज़्यादा रहेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। और अगर आपने कोई पर्सनल चीज़ मेरे को बतानी है, करनी है, तो आप क्या कर सकते हैं, तो इस बारे में दोस्तों अगर आपने कोई पर्सनल चीज़ मेरे को बतानी है तो आप बता सकते हैं, ठीक है। ये कैसे, ये आपको लिंक मिलेगा यहाँ पर अपना HSSC CET Official के नाम से telegram channel है, जिसके अंदर अभी 211 मेंबर्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। तो ये नया ही है अपने लिए, तो और बाकी भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर दोस्तों <coughs> मिलती रहेंगी। तो जो भी आपको लगता है कि आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं इंस्टाग्राम पे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you.